Hi friends, this is Bibu Datta from sahootechnoguide. आज हम Unboxing and Review करने वाले हैं AmazonBasic Digital Optical to Analog RCA converter का। अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। So friend, let's get started. तो फ्रेंड्स, बेसिकली ये एक digital to analog audio converter है जिसको आप आपका TV and sound bar connection में यूज कर सकते हैं। तो पहले भी मैं बहुत सारे हमारा ऑडियो कनेक्शन रिलेटेड वीडियो बना चुका हूं। अगर वो वीडियो आपको देखना है तो स्क्रीन में जो आई बटन आ रहा है वहां पे क्लिक करके भी आप वो वीडियो देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा। तो ये अमेजन बेसिक का digital to analog converter है। अगर आपका टीवी में ऑप्टिकल पोर्ट है या कोएक्सियल पोर्ट है वो डिजिटल पोर्ट रहता है, बट अगर आपका साउंड सिस्टम या स्पीकर सिस्टम में कोई भी डिजिटल पोर्ट नहीं है, ओनली ऑक्सिलरी पोर्ट है, तो ये converter के थ्रू में आप आपका टीवी को आपका sound bar या स्पीकर सिस्टम के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, जो कि मैं डिटेल्स में आपको ये वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो ये जो प्रोडक्ट है ये आपको अमेजन डॉट इन में मिल जाता है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका बेस्ट लिंक दिया हूं, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं क्विकली इसका Unboxing. तो फ्रेंड्स, ये हमारा बॉक्स पैक है, जैसे कि digital optical coaxial to analog RCA audio converter है ये। तो ये अमेजन बेसिक का पैकिंग कुछ ऐसे आता है सभी प्रोडक्ट में। तो अभी हम इसको ओपन कर देते हैं। तो जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको बॉक्स कुछ ऐसे मिलेगा। तो आपको इतना कुछ सामान मिलता है, जैसे कि ये उसका यूजर गाइड है, इसमें डिटेल दिया गया है आप इसको कैसे ऑपरेट करेंगे। तो पहले चेक कर लेते हैं। ये एक USB to micro USB cable है जो कि ये डिवाइस को पावर देने के लिए है। एंड सेकंड यहाँ पे एक opticalcable मिलता है जो कि आप ये डिवाइस के थ्रू में उसको यूज कर सकते हैं। एंड थर्ड ये हमारा converter है, जैसे कि आप देख सकते हैं digital to analog converter है ये। तो ये साइड उसका इनपुट है, जैसे कि इनपुट में आप opticalcable को भी कनेक्ट कर सकते हैं एंड कोएक्सियल केबल को भी कनेक्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे एक पावर का लाइट दिया गया है एंड ये उसका आउटपुट है। आउटपुट सेक्शन में लेफ्ट एंड राइट ऑडियो दिया गया है। तो अगर आपका टीवी में डायरेक्ट लेफ्ट एंड राइट का कनेक्शन है तो आप डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आपको और एक केबल यूज करना पड़ेगा जो कि लेफ्ट एंड राइट टू 3.5 mm का ऑडियो जैक है, उसके थ्रू में भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे माइक्रो यूएसबी का पोर्ट दिया गया है जो कि पावर के लिए। तो मैं अभी इसको टीवी एंड sound bar में कनेक्शन करके आपको दिखाऊंगा, जैसे कि टीवी का ऑप्टिकल पोर्ट से हम इसमें कनेक्ट करेंगे एंड यहाँ पे जो उसका आउटपुट है उसको हम sound bar में कनेक्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स अभी मैं ये converter को टीवी एंड sound bar में आपको कनेक्ट करके दिखाऊँगा। तो उससे पहले मैं आपको एक जानकारी देना चाहता हूँ, जैसे कि अगर आप कोई भी converter यूज कर रहे हैं या डायरेक्ट आपका टीवी से sound bar या home theatre को कनेक्ट कर रहे हैं तो हमेशा अच्छा क्वालिटी का केबल यूज कीजिए या हाई स्पीड वाला केबल यूज कीजिए, तो आपको बेटर ऑडियो क्वालिटी मिलेगा, उसके साथ साथ आपको कनेक्शन में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। तो पहले मैं इसका क्लोज लुक आपको दिखा देता हूं। तो फ्रेंड्स जैसे मैं आपको बताया था, हमारा इनपुट जो है ये साइड है एंड आउटपुट जो है ये साइड है। तो यहाँ पे मैं पहले इसको पावर में कनेक्ट कर देता हूं, जैसे कि ये अडॉप्टर में लगा दिया हूं। तो ये जगह में मैं पावर में कनेक्ट कर दिया, जैसे ही पावर में कनेक्ट कर दिया यहाँ पे रेड कलर का लाइट जो है ये लाइट अप हो गया। तो मैं आपको opticalcable में कनेक्ट करके दिखाऊंगा। अगर आपके टीवी में कोएक्सियल का पोर्ट है तो उसको भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये जगह में मैं आपको दिखा देता हूं, जैसे कि मैं टीवी में कनेक्ट कर दिया हूं opticalcable को, तो ये जगह में उसका लाइट भी आप देख सकते हैं। तो इसको हम इनपुट में कनेक्ट करेंगे, जैसे कि ये जो ऑप्टिकल पोर्ट है यहाँ पे हम इसको कनेक्ट करेंगे तो हमारा इनपुट जो है ये कनेक्ट हो गया। तो अभी आउटपुट से हम हमारा sound bar या home theatre को कनेक्ट करेंगे। तो पहले मैं home theatre का पोर्ट्स आपको दिखा देता हूं। तो ये हमारा sound bar का बैक साइड पोर्ट है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ऑक्सिलरी पोर्ट है। तो ये बाकी जितना भी पोर्ट्स है उसको आप इग्नोर कीजिए, बस यहाँ पे ऑक्सिलरी पोर्ट है। तो अगर आपका सिस्टम में ऑक्सिलरी पोर्ट है तो आप कनेक्ट कर सकते हैं, या कोई कोई जो साउंड सिस्टम रहता है उसमें लेफ्ट एंड राइट का ऑडियो पोर्ट रहता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जैसे लेफ्ट एंड राइट है, ऐसे दो पोर्ट रहता है, तो वो जगह में भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। बट जहां पे ऑक्सिलरी पोर्ट है तो आपको इस टाइप का केबल यूज करना पड़ेगा। जैसे ये केबल में दो साइड में आपको दिखा देता हूं, एक साइड रहता है हमारा ऑडियो का लेफ्ट एंड राइट एंड ये साइड में हमारा 3.5 mm का पिन रहता है। तो ये RCA cable रहता है। तो ये केबल से आप ये जो लेफ्ट एंड राइट है इसको आप converter में लगा सकते हैं। जैसे ये converter में रेड एंड व्हाइट है तो ये दो जगह में लगा सकते हैं, एंड ये जो 3.5 mm का पिन है इसको डायरेक्ट आप ऑक्सिलरी पोर्ट में इसे लगा सकते हैं। अगर आपका home theatre सिस्टम में लेफ्ट एंड राइट दोनों पोर्ट है तो वो जगह में आपको एक अलग टाइप का केबल यूज करना पड़ेगा। तो इस टाइप का केबल आपको यूज करना पड़ेगा। जैसे कि ये भी एक RCA cable है, तो ये जगह में वीडियो के साथ ऑडियो भी है, तो आप वीडियो को इग्नोर कीजिए। जैसे कि ये ऑडियो का लेफ्ट एंड राइट है एंड ये भी लेफ्ट एंड राइट है। तो अगर आपका स्पीकर सिस्टम में लेफ्ट एंड राइट है तो दोनों को आपको यहाँ पे लगाना पड़ेगा एंड रेस्ट दो को आप यहाँ पे जो converter है उसमें लगा सकते हैं। तो ये जगह में हमारा ये जो केबल है मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। जैसे कि ये रेड यहाँ पे लगेगा एंड जो व्हाइट है यहाँ पे लगाना है, एंड सेम ये जो 3.5 mm का पिन रहता है उसको आपका स्पीकर सिस्टम का ऑक्सिलरी पोर्ट में आपको लगा देना है, ऐसे सिंपल लगा देना है। उसके बाद आप आपका home theatre सिस्टम या sound bar में आपको ऑक्सिलरी मोड में चेंज करना है। तो अभी हमारा कंप्लीट कनेक्शन जो है हो गया है। जैसे मैं आपको बताया सेम टू सेम आपको आपका TV and home theatre system या sound bar में कनेक्ट करना है। उसके बाद आपका जो भी home theatre सिस्टम रहेगा या sound bar रहेगा उसका ऑक्सिलरी मोड में आपको चेंज करना है। जैसे मैं ऑलरेडी ऑक्सिलरी मोड में इसको रखा हूं। उसके बाद अगर आप कोई भी कंटेंट प्ले करते हैं तो उसका आवाज जो है आपका home theatre सिस्टम या sound bar में आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे एक म्यूजिक प्ले करता हूं तो यहाँ पे अभी हमारा sound bar में साउंड आना चालू हो गया। तो यहाँ पे मैं वॉल्यूम बढ़ा देता हूं। तो अभी आप आवाज सुन सकते हैं, अभी जो आवाज है हमारा home theatre सिस्टम में आ गया है। तो यहाँ पे और एक बात के ऊपर आपको ध्यान देना है, जैसे कि हम ऑप्टिकल से ऑक्सिलरी पोर्ट को कन्वर्ट कर रहे हैं तो ऑप्टिकल पोर्ट में अगर आपका टीवी के साथ कोई भी home theatre सिस्टम या कोई भी sound bar कनेक्टेड है तो आपका टीवी का साउंड भी काम करेगा, उसके साथ साथ आपका home theatre सिस्टम या sound bar का साउंड भी काम करेगा। जैसे कि अभी हम कनेक्ट कर दिया, हमारा sound bar में आवाज आने लगा। अगर यहाँ पे टीवी में भी हम आवाज बढ़ाएंगे या टीवी का आवाज को ऑन कर देंगे तो भी हमको आवाज जो है वो टीवी में भी आने लगेगा। तो ये आपको ध्यान देना है। तो उसके बाद आपको टीवी में भी थोड़ा बहुत सेटिंग करना पड़ेगा। जैसे कि अगर आपके पास पुराना टीवी है तो भी ये सेटिंग आपके लिए एप्लीकेबल है, अगर नया टीवी है तो भी एप्लीकेबल है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूं, तो पहले आपको आपका टीवी का साउंड सेटिंग में जाना है। साउंड सेटिंग में जाएंगे तो आपको एडवांस सेटिंग एक मिलेगा, उसके अंदर आपको digital audio out मिलेगा या ऑडियो आउट का ऑप्शन मिलेगा। तो इसके अंदर आपको जाना है। अगर आपका टीवी में ऑटो है तो ऑटो में सेट कर सकते हैं, पास थ्रू है तो पास थ्रू में सेट कर सकते हैं, या पीसीएम डेफिनेटली रहेगा तो इसमें आप सेट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपका पुराना टीवी होगा तो डेफिनेटली पीसीएम रहेगा, ऊपर का दो option auto and pass through नहीं रहेगा। बट अगर आपका नया टीवी है तो ये सभी ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखने के लिए मिलेगा। तो ये जगह में आपको कभी भी डॉल्बी डिजिटल में नहीं रखना है या डॉल्बी डिजिटल प्लस में नहीं रखना है। तो ये दोनों ऑप्शन में अगर आप रखेंगे तो आपको आवाज नहीं आएगा, क्योंकि ये Digital to Analog कन्वर्ट हो रहा है, इसीलिए ये दो ऑप्शन में आपको आवाज सुनने के लिए नहीं मिलेगा। आपको हमेशा पीसीएम में ही रखना है। अगर आपका ऑटो है आपका सिस्टम में तो ऑटो में रखना है, अगर आपका टीवी में पास थ्रू है तो उसमें भी रख सकते हैं आप, या पीसीएम में रख सकते हैं। तो ये ऊपर का तीन ऑप्शन कोई भी अगर आपका टीवी में है तो ये तीनों में आप सेट कर सकते हैं। आपको ये दोनों को अवॉइड करना पड़ेगा, तब जाके आपको प्रॉपर आवाज आएगा। तो यहाँ पे मैं आपको और एक बात बताना चाहता हूं, जैसे कि यहाँ पे हम Digital to Analog साउंड को कन्वर्ट किए हैं तो इसीलिए हमको साउंड क्वालिटी थोड़ा बेटर मिलेगा। अगर आप आपका टीवी का ऑक्सिलरी पोर्ट से डायरेक्ट आपका home theatre या sound bar का ऑक्सिलरी पोर्ट में कनेक्ट करेंगे तो आपको साउंड क्वालिटी उतना अच्छा नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे जो इनपुट आता है वो आता है डिजिटल में एंड वो कन्वर्ट होके आपको एनालॉग में सुनने के लिए मिलता है। तो फाइनली अगर आपका टीवी में एक ऑप्टिकल पोर्ट है एंड आपका home theatre सिस्टम में कोई भी ऑप्शन नहीं है, ओनली ऑक्सिलरी पोर्ट है, ये RCA का पोर्ट है, तो वो जगह में ये converter को आप यूज कर सकते हैं। एंड जैसे मैं प्रोसेस बताया सेम प्रोसेस में आप कनेक्ट करके आपका टीवी का आवाज जो है आपका sound bar या home theatre सिस्टम में सुन सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं। तो हमारा सोशल मीडिया का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ऐसे ही देखते रहिए हमारा channel. Till then stay tuned.